हेलो गाइस वेलकम बैक टो चैनल पीसी एंबी डिजिटल गुरूपल बिटर टैन्थ क्लास के 27 वर्क्षीट है यह दस तारीक के यह आखरी वर्क्षीट है इस हपते के बिटर हिंदी मीडियम में धातू एव एधातू आयनिक घटक आयनिक योगिक आयनों से बने योगिक होते हैं यह आयन वो परमाणू है जो इलेक्टरोनों को प्राप्त करते हैं या खो देते हैं जिससे उन्हें सोध सकारत्मक्ता या नकारत्मक्ता का अवेश मिलता है धातूए अपनी परवर्ती के अ नुसार एलेक्ट्रोनों को खो देती हैं धनायन बनकर सकारत्मक अविश प्राप्त करती हैं और गय धात्वे रिनात्मक यानि कि बेसिकली वो क्या कह रहा है आपसे कि आयनिक निसके सब्सक्रण भाव होगा कहते हैं एक लेना और एक देना ततव अपने निकतन कुलीन गैस विन्यास, नोबल गैस configuration के लिए electron प्राप्त याख हो सकते हैं क्योंकि ऐसा होने पर उनको एक स्थिरता हासिल होती है आम तोर पर जो धातू होती है वो electron को खोते हैं जब कि गैर धातू से प्राप्त करती है जैसे आपको यहाँ पर दिखा भी रखा है कि sodium chloride में sodium जो है उसने खोया है उसने इसको दे दिया है और जब यह chlorine के पास यह चला गया है तो यह sodium chloride बन गया ऐसी आपको दिख रहा है magnesium chloride का गठन कि magnesium ने electron दे दिया है यहाँ से यहाँ से और chlorine ने दोनों एक इस iron को और इसको अपने molecule को दोनों को ले लिया है तो क्लोरिन को टो electron मिल गए है एक ही magnesium ने दो क्लोरिन के ले electrons निकाल दिये हैं एक आइनिक योगी का नाम बताएं जिसे आप असानी से अपनी रसोई में पा सकते हैं तो भई इसका उत्तर होगा sodium chloride क्या उत्तर होगा sodium chloride table salt के तौर पे में मिलता है आइनिक आबंद कैसे बनते हैं तो आइनिक आबंद कैसे बनते हैं या आइनिक बॉंड कैसे बनते हैं तो इसमें आप यह लिखेंगे तीसरा है प्रमानों एलेक्ट्रोन क्यों प्राप्त करते हैं और क्यों खोते हैं तो इसका उत्तर है ये अपना निकटतम गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए क्या कैल्सिम उक्साइड भी एक आएनिक योगिक है हाँ यूकि मैटल और नौन मैटल से बना है सोडियम क्लराइड के निर्मान की व्याख्या करें तो उसमें आप यह दिखा देंगे बटा यह डाग्राम बना देंगे बस इसे से बन्दा समझ जाएगा तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दे वीडियो फ्रेंड्स प्लेस सब्सक्राइब टो चैनल कीप सपोर्टिं अस दू लाइक एंद शेर वर वीडियो